हेलो दोस्तों, मैं सूरज कुमार आपको स्वागत करता हूँ यूट्यूब चैनल SURYA CLASSES पे। कैसे हो दोस्त? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। तो चलिए दोस्तों, आज हम लोग फिर से मैथ क्लास टेंथ के लिए जो मेरा डेली एट एट ए एम पे दोस्तों, जो सॉरी एट पी एम पे जो मेरा डेली का क्लास जो आता है क्रैश कोर्स के बेसिस पे दोस्तों, उसके लेकर फिर से हम एक बार आप लोगों के बीच हाजिर हो गए हो चुके हैं दोस्तों। तो चलिए आज हम लोग नया यानी बहुपद में पॉलिनोमियल्स में नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं, यानी क्या दो चर वाले रैखिक समीकरण, जो पॉलिनोमियल्स यानी बहुपद के अंतर ही आता है दोस्तों, जो कि ये भी बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, क्योंकि इस चैप्टर का भी बहुत बड़ा योगदान है इस चैप्टर में, क्योंकि यहाँ से भी बहुत सारे ऑब्जेक्टिव और बहुत सारे सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी डायरेक्टली क्या होता है एग्जाम में देखा जाता है, पूछा जाता है दोस्तों। क्योंकि इस चैप्टर में बहुत, ये चैप्टर भी थोड़ा बड़ा है दोस्तों, क्योंकि ये चैप्टर चार पाँच चैप्टर मिलाकर ही बहुपद बनाया गया है। तो दोस्तों इस चैप्टर के बारे में हम लोग बहुत ही अच्छा से, यानी यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट यहाँ से ऑब्जेक्टिव बनता है, तो इस क्लास के माध्यम से मैं आपको, आपको उस, उस एग्जेक्टिव के बारे में बताएँगे कि किस प्रकार का ऑब्जेक्टिव इस चैप्टर के माध्यम से आपको एग्जाम में सीधे तौर पर देखने को मिलेगा। तो उस ऑब्जेक्टिव पे जितना टाइम्स का टाइप्स का भी क्वेश्चन आने वाला रहेगा दोस्तों, सब हम इस क्लास के माध्यम से आपको प्रोवाइड कर देंगे, आपको बता देंगे दोस्तों। आप दोस्तों आप एक पेन और कॉपी लेकर जरूर बैठिएगा, क्योंकि आपको ये शॉर्ट नोट के माध्यम से भी आपको तैयार भी करना है, क्योंकि ज़्यादा हम यहाँ पे इस आपको कुछ लिखाएँगे नहीं, लेकिन इस क्लास में आपको जो जो छोटा छोटा जो आपको समझिए कि जो भी जो मिल रहा है एनर्जी के फॉर्म में, मान लीजिए जो मिल रहा है ना दोस्तों, इसको क्या कीजिए आप नोट करते हैं, क्योंकि ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए बहुत ही अहम होने वाला है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं, यानी क्लास टेंथ का, यानी क्लास बिहार बोर्ड वाले क्लास टेंथ सभी स्टूडेंट के लिए, जो कि आपको पता है पहले से मेरा जो लास्ट थर्टी डेज के लिए जो सेशन स्टार्ट हुआ दोस्तों, जो इसको लगाना मत भूलिएगा। यदि कोई भी क्लास आप मान लीजिए एग्जाम टेंथ का एग्जाम देने वाला है, तो मेरा एक क्लास देखिए ही देखिए, क्योंकि ज़्यादा बहुत बड़ा मेरा क्लास तो होता ही नहीं है, ज़्यादा से ज़्यादा आधा घंटा पैंतालीस मिनट का क्लास हो सकता है या बीस मिनट का कोई कोई क्लास होता है दोस्तों। तो कहने का मतलब ये क्लास लगाना मत भूलिए, क्योंकि ये क्लास आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से दोस्तों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, यानी तीसरा यानी बहुपद का ये अगला चैप्टर है, यानी तीसरा चैप्टर बात करेंगे। तो तीसरा चैप्टर दोस्तों क्या है, दो चर वाले रैखिक समीकरण। दोस्तों क्या है, दो चर वाले रैखिक समीकरण। तो दोस्तों दो चर वाले रैखिक समीकरण का मतलब क्या होता है, तो दो चर वाले रैखिक समीकरण का मतलब, मतलब दोस्तों ये होता है कि आपको दो समीकरण दिया रहेगा, यानी दो इक्वेशन दिया रहेगा, और दोस्तों उसमें दो वेरिएबल रहेगा। चर का मतलब आप बताए थे पिछले क्लास में, यानी क्लास नंबर टू, यानी बहुपद का ही क्लास नंबर जो, जो इससे पहले जो क्लास था उसमें आपको बता चुके थे कि चर क्या होता है और अचर, अचर क्या होता है। तो दोस्तों यदि आप वो क्लास मेरा नहीं देखे तो सबसे पहले तो मेरा वो क्लास देखिए, और दोस्तों, यदि आप नए हैं तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि आपको ये क्लास छूट ना जाए किसी कारणवश, इसीलिए कि आपको पहले क्या हो, क्लास स्टार्ट होने से आधा घंटा पहले आपको क्या नोटिफिकेशन चला जाए। इसीलिए दोस्तों आप क्या कीजिए, इस चैनल को दबा दीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों। और ये जैसे क्या मतलब चर का मतलब जो नए स्टूडेंट है उनके लिए थोड़ा बता दें दोस्तों, चर का मतलब वो होता है जिसको चल सके। अब जैसे हम लोग बोलते हैं जो चल सके, अपने भाषा में बात करें जो चल सके उसको चर मान बोलेंगे, जो न चल सके उसे अचर मान बोलेंगे दोस्तों। जैसे कि किसी क्वेश्चन में मान लीजिए x square plus x plus y equal to two है दोस्तों, और तो इसको मतलब जैसे मान लो एक x plus y equal to two है, तो यहाँ पर हम x और y के जगह पे यदि ए भी डाल देंगे ना तो उससे आंसर में कोई चेंजिंग नहीं आएगा। जो x plus Y रहने पर जो आंसर आएगा वही यदि a plus b equal to two करेंगे तो पर भी आंसर वही आएगा दोस्तों। तो इसमें x और y यानी ए टू जेड यानी ए से लेकर जेड तक की जो भी कोई संख्या होगा ना वो चर मान कहलाता है। और अचर कौन कहलाता है दोस्तों? तो नंबर यानी zero one two three four six eight seven eight nine, यानी नंबर टोटल कितना होता है, मतलब नंबर कितना टोटल कितना होता है, दस होता है, जो कि आप लोगों को पता है। जीरो टू नाइन यानी जीरो टू नाइन में कितना टोटल हो गया, तो दस हो गया। ये जो दसों की दसों जो संख्या है दोस्तों, नंबर जो है ये क्या है, अचर नंबर, अचर, अचर मान है। क्या है, अचर मान। अचर क्या है, ए टू जेड यानी चर मान की संख्या की बात करें तो ट्वेंटी सिक्स यानी छब्बीस, यानी अल्फ़ाबेट में लेटर की संख्या हो जाता है। और चर मान का अचर मान का बात करें तो टेन यानी वो जीरो टू नाइन। क्लियर दोस्तों? तो चलिए अब चर मान समझ चुके होंगे कि चर मान क्या होता है। तो दो चर वाला रैखिक समीकरण यानी दो एक्स और वाई यानी ए बी ए, ए से लेकर जेड के बीच में कोई दो लेटर रहेगा उसमें, और दोस्तों दो इक्वेशन भी रहेगा यहाँ पे, और दोनों को सॉल्व करके आपको बहुत से क्या क्या चीज़ बताने रहेगा, क्या क्या चीज़ एग्जामिनर पूछ देगा, आपको एग्जाम में पूछ देगा, तो उस पर हम इस क्लास में आपको डिस्कस करने जा रहे हैं दोस्तों। तो कहने का मतलब क्या, जैसे देखिए चैप्टर कौन क्या है, दो चर वाले रैखिक समीकरण। तो बता चुके हैं दो का मतलब दो, दो ठो क्या होगा, चर यानी ए टू जेड में से कोई लेटर होगा उस उसके इक्वेशन में, और दो इक्वेशन भी आपके पास होगा। तो जैसे देखिए दोस्तों रेखिक, जैसे कि रेखिक समीकरण युग्म, रेखिक समीकरण युग्म दोस्तों कैसा होगा, तो आपको हम एक बताने के पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पे एक ले चुके हैं। जैसे A one x plus B one y equal to C one, ये एक समीकरण कहलाएगा दोस्तों। नेक्स्ट समीकरण का बात करें तो A two x B two y C two, यानी ये एक समीकरण हो गया, दूसरा समीकरण ये रहेगा, ये पहला, ये मान लीजिए दूसरा। इस प्रकार से आपको दो समीकरण दिया रहेगा दोस्तों, और उसमें पूछ देगा कि इस समीकरण का क्या, रेखिक समीकरण को फॉर्म पूछ देगा कि ये किस रूप का है दोस्तों, ये यानी बोल देगा कि ये इसका हल कितना होगा, या एक हल होगा कि अनेक हल होगा, कि कितना हल होगा, कि हल नहीं होगा दोस्तों। या आपको पूछ सकता है दोस्तों ये इसका ये, ये जो है ना, ये इक्वेशन का क्या है, संगत है कि क्या है, तो ये इस प्रकार से भी बन सकता है। तीसरा तरीका से पूछ सकता है कि इस समीकरण का कौन सा ग्राफ बनेगा, प्रतिच्छेदी बनेगा कि समांतर बनेगा कि संपाती बनेगा दोस्तों। तो एक ही इक्वेशन से आपको कितना, अभी तो तीन बता दिए क्या, अद्वितीय होगा, निम्नलिखित अद्वितीय होगा, संगत होगा, प्रतिच्छेदी होगा। तो कहने का मतलब क्या, एक इक्वेशन दे देगा आपसे, एक ही इक्वेशन से क्या करेगा एग्जामिनर चार या पांच तरह का एग्जाम में क्वेश्चन डायरेक्टली आपको दे देगा। तो दोस्तों यदि आप मेरा ये क्लास यदि पूरा देख लेते हैं दोस्तों, तो यहाँ से कम से कम मान लीजिए पाँच छः नंबर से जो क्वेश्चन मान लीजिए ऑब्जेक्टिव जो बनने वाला है ना, आपको समझिए पक्का आ गया, यानी गारंटी के साथ आप इस टाइप का क्वेश्चन आप करके आइएगा ही। तो चलिए जानते हैं, जैसे पहला कंडीशन दोस्तों, जैसे कहने के बाद इसको चेक कैसे करेंगे दोस्तों, जैसे यहाँ पर मान लीजिए ये क्वेश्चन है, तो सबसे पहले क्या ए टू बी टू या इसका गुणांक लेना है, तो एक्स का गुणांक क्या है ए वन। तो दोस्तों जैसे मान लीजिए यहाँ पे ए वन ले लिए, तो ए वन बट्टा ए टू, यानी पहला समीकरण का ए वन एक्स का गुणांक, दूसरा दूसरा समीकरण का एक्स का गुणांक, तो ए वन बट्टा A two is equal to B one बट्टा बी टू, यानी पहला समीकरण का बी वन दूसरा का बी टू, यानी वाई का गुणांक, तो बी वन बट्टा बी टू। दोस्तों जब ये दोनों आपस में बराबर नहीं रहेगा, कहने का मतलब क्या, वैल्यू, कहने का मतलब जैसे चलिए एक एग्जांपल लेते हैं आपके सामने से, मान लीजिए यहाँ पर दो इक्वेशन लेते हैं, two x plus four y is equal to three, तीसरा लेते हैं three x plus three x plus five y is equal to five. जैसे मान लीजिए दो इसके आधार पर हम पहला समीकरण समीकरण मान लिए। जैसे कि दोस्तों आप देख पा रहे हैं यहाँ पे ए वन का मान क्या है, टू है तो टू रखेंगे, ए टू का मान क्या है, थ्री है तो थ्री, बराबर है तो बराबर, बी वन का मान यानी वाई का मान क्या है, बी वन का मान चार है तो चार, और वाई बी टू का मान क्या है, बी टू का बी टू का मतलब समीकरण सेकंड का वाई का मान तो पाँच है। देखिए दोस्तों दोनों वैल्यू बराबर नहीं नहीं है, दो बटा तीन है और ये चार बटा पाँच है, इसका मतलब कि ये दोनों आपस में बराबर नहीं है। जब ये बराबर नहीं आएगा तो दोस्तों सबसे पहले तो ऐसे हम A one A two B A one B A one B one C one मान लेंगे, फिर A two B two C two मान लेंगे, और फिर दोस्तों इस प्रकार से हम चेक करेंगे इसको कि क्या दोनों आपस में बराबर है। मान लीजिए ए वन और बी वन वाला एक्स का गुणांक वाला और वाई का गुणांक वाला आपस में बराबर नहीं है, तो इस कंडीशन में दोस्तों क्या होगा, इसका केवल अद्वितीय हल होगा। अद्वितीय का मतलब केवल एक हल होगा। क्या होगा दोस्तों, अद्वितीय का मतलब क्या होगा, एक हल, केवल एक ही हल होगा, एक के अलावा कोई दूसरा हल नहीं होगा। दोस्तों समझ में आ गया, यानी x का गुणांक वाला टर्म यानी ए वन बटा A two is equal to Y का गुणांक, यानी दोनों समीकरण का y का गुणांक बी वन बटा बी टू जब आपस में दोनों बराबर नहीं होगा, ये काट दिए दो बराबर को जैसे दोस्तों काट दिए तो इसका मतलब क्या नहीं, यानी ये दोनों बराबर नहीं है, तो इस कंडीशन में क्या होगा, इसका केवल एक हल होगा। हल पूछेगा तो कितना हल होगा, एक हल होगा। यदि ये ये दोनों मतलब इक्वेशन का ग्राफ क्या होगा, संगत होगा कि असंगत होगा कि क्या होगा, तो दोस्तों ध्यान रखिएगा यदि यदि x दोनों समीकरण का x का गुणांक और y में y का गुणांक यदि आपस में बराबर नहीं होगा, यानी कहने का मतलब ए वन बटा A two is equal to not B one बटा बी टू होगा, तो उस कंडीशन में एक केवल एक हल होगा और इसका क्या होगा, ग्राफ क्या होगा दोस्तों, संगत होगा। क्या होगा, संगत होगा। क्लियर, क्या होगा, संगत होगा दोस्तों। और दोस्तों ये कैसा होगा, अब ये कहने का मतलब अगला कंडीशन का बात करें तो ये प्रतिच्छेदी होगा कि समांतर होगा कि संपाती होगा, तो आप ध्यान रखिएगा दोस्तों, जब एक हल होगा तो हमेशा वो क्या करेगा, प्रतिच्छेदी होगा, यानी उसका ग्राफ कैसा होगा, प्रतिच्छेदी होगा। कैसा होगा दोस्तों, तो प्रतिच्छेदी यानी एक दूसरे के कहीं ना कहीं कट करेगा और एक ही बार कट करेगा, दोबारा कभी नहीं कट करेगा जीवन में। दोस्तों समझ चुके होंगे आप, यानी कंडीशन पहला नंबर ए वन बटा A two is equal to B one बटा B two, sorry A one बटा A two is equal to not B one बटा बी टू, जब आपस में ये कंडीशन का फॉलो करेगा यदि वो दोनों इक्वेशन, तो उस कंडीशन में क्या होगा, अद्वितीय हल होगा, यानी एक हल होगा, उसका ग्राफ संगत होगा, साथ ही साथ प्रतिच्छेदी होगा, और ग्राफ कुछ इस तरह से होगा दोस्तों। जैसे दो लाइन है, यानी पहले दो इक्वेशन के लिए दो लाइन बनेगा, तो दो लाइन जब कहीं एक किसी एक पॉइंट पर कट करेगा आपस में, जैसे ऑरिजिन जीरो है ए बी, यानी किसी एक पॉइंट पर ही कट करेगा। जैसे दोस्तों देखिए, जैसे ये लाइन है और ये लाइन है, जब एक बार कट कर दिया तो इधर की ओर बढ़ते चला जाएगा, इधर नीचे की ओर बढ़ते चला जाएगा, ये इधर की ओर बढ़ते चला जाएगा, ये उधर की ओर बढ़ते चला जाएगा, तो आपस में कभी ज़िंदगी में ये कट करेगा दोबारा नहीं कट सक कट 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 कर सकता है दोस्तों। तो इससे स्पष्ट होता है कि इस प्रकार के इक्वेशन के लिए, इस प्रकार के युग्म के लिए क्या होगा, अद्वितीय हल, यानी एक हल होगा केवल, यानी एक ही जगह पर कट करेगा। इसका ग्राफ क्या होगा, संगत होगा, प्रतिच्छेदी होगा इसका ग्राफ, यानी एक दूसरे को कहीं ना कहीं कट करेगा, एक जगह पर कट करेगा, और ग्राफ कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा। तो क्लियर दोस्तों, तो आप पहला कंडीशन समझ चुके होंगे दोस्तों। चलिए नेक्स्ट कंडीशन की ओर मतलब समझते हैं। यदि इसी इक्वेशन में, यानी इस तरह के इक्वेशन को जब हम इस प्रकार से चेक करें और यहाँ पे यदि ये कंडीशन आ जाए ए वन बट्टा A two is equal to B one बट्टा B two is equal to not C one बट्टा सी टू, यानी एक्स का गुणांक और वाई का गुणांक दोनों इक्वेशन का तो बराबर हो जाएगा, पर अचर पद यानी अचर पद वाला जो होगा ना, यानी सी वन बटा सी टू, यदि ये ये बराबर नहीं होगा ये दोनों को, तो उस कंडीशन में दोस्तों क्या होगा, तो हाँ एक बार ध्यान से देखिए, क्योंकि ए वन बटा A two is equal to B one बटा बी टू हो जाएगा, यानी ये, दो, ये दोनों एक्स का गुणांक वाला और वाई का गुणांक वाला दोनों इक्वेशन का बराबर होगा, पर अचर पद यानी सी वन बटा सी टू बराबर नहीं होगा जिस कंडीशन में, तो उस कंडीशन में दोस्तों क्या होगा, हल नहीं होगा। क्या होगा, हल नहीं होगा, यानी एक भी हल नहीं होगा। यानी क्या होगा दोस्तों, हल ही नहीं होगा। हल नहीं होगा कहने का मतलब क्या, कहीं ये कट ही नहीं करेगा, कटबे नहीं करेगा। यानी हल कब होता है दोस्तों, जब एक दूसरे के दो ग्राफ जब आपस में कहीं ना कहीं कट करता है तब जाकर उसका हल निकलता है। जितना बार कट करता है उतना बार क्या होता है दोस्तों, उसका आ, मतलब हल होता है दोस्तों। तो यहाँ पे ये कट ही नहीं करेगा, देखिए इसका मतलब इसका ग्राफ दिखाएंगे तो इसका कोई हल नहीं होगा। तो आप समझ चुके हैं, यदि ए वन बटा A two is equal to B one बटा B two is equal to not C one बटा सी टू आएगा तो इसका कितना हल होगा, एक भी हल नहीं होगा, यानी एक भी हल नहीं होगा। इसका ग्राफ का बात करें संगत होगा कि क्या होगा, तो दोस्तों इसका ग्राफ क्या हो जाएगा, असंगत होगा। असंगत यानी अलग अलग होगा। संगत का मतलब साथ साथ, असंगत का मतलब क्या, ऐसे मतलब कभी नहीं साथ में आएगा। समझ में आ गया ना बात दोस्तों? संगत का मतलब क्या होता है, जो साथ साथ हो या कभी कभी एक बार ज़िंदगी में मिल जाए तो उसको संगत बोलेंगे, और जो ज़िंदगी में कभी ना एक दूसरे के करीब आए ना मिले उसको क्या बोलेंगे, असंगत बोलेंगे। क्या बोलेंगे, असंगत। तो समझ चुके होंगे दोस्तों, इसका कोई यानी एक भी हल नहीं होगा, इसका ग्राफ असंगत होगा। और ग्राफ का बनेगा, ग्राफ का नाम क्या होगा दोस्तों, इस ग्राफ किस तरह का, इसका लाइन कैसा होगा, तो समांतर जाएगा, समांतर जाएगा। क्या दोस्तों, ये समांतर जाएगा, जैसे कि देख पा रहे हैं यहाँ पे ये एल और एम दो लाइन है, ये दोनों हमेशा क्या समांतर सेम डिस्टेंस, यानी दोनों के बीच में क्या हमेशा क्या 90 डिग्री का एंगल बनेगा। साथ साथ हमेशा मान लीजिए यहाँ पे एक मीटर का डिस्टेंस है तो यहाँ भी एक मीटर का डिस्टेंस रहेगा, और जहाँ तक ज़िंदगी में जहाँ तक ये जाएगा ये हमेशा क्या करेगा, दोनों के बीच में, दोनों लाइन के बीच में एक मीटर एक मीटर का मान लीजिए यहाँ पे है तो सब जगह एक मीटर के डिस्टेंस पे चलेगा दोस्तों। इसी को बोलते हैं समांतर लाइन। क्या बोलते हैं, समांतर। तो इसका आप फिर से एक बार रिकॉल करा दे दोस्तों, जब कंडीशन आ जाए ए वन बटा A two equal to B one बटा B two equal to not C one बटा सी टू, तो इसका एक भी हल नहीं होगा, इसका ग्राफ असंगत होगा, समांतर होगा। तो और ये कभी ग्राफ कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा, यानी जीवन में कभी नहीं एक दूसरे को मिलेगा। ऐसे ही इधर जैसे जिसका एग्जाम्पल का बात करें दोस्तों, तो ऐसे समझ रहे कि रेल का पटरी, रेल का पटरी जिस रोज यदि एक जगह मिल जाए तो रेल चल ही नहीं पाएगा दोस्तों। क्यों? क्योंकि दो रेल पटरियों के बीच में क्या होता है, सेम सभी जगह पे सेम डिस्टेंस होता है दोस्तों। क्लियर दोस्तों? जिसके कारण क्या होता है कि ट्रेन आसानी से उस पटरी पर दौड़ पाता है दोस्तों। यदि उस पर यदि कहीं भी किसी कारणवश यदि उसका डिस्टेंस थोड़ा सा भी कम हो जाएगा दोस्तों, तो हम लोग सुनते क्या है कि वहाँ पर कहीं ना कहीं दुर्घटना हो जाता है, ट्रेन पलटी मार देता है या कुछ भी हो जाता है दोस्तों। तो आप ध्यान रखिएगा कि यदि ए वन बटा A two is equal to B one बटा B two is equal to not C one बटा सी टू होता है तो उस समय में उसका कोई हल नहीं होता है, असंगत होता है और समांतर होता है। और देखने में कुछ इस तरह से रेल के पटरी जैसे आपको नजर आएगा ग्राफ। क्लियर दोस्तों? नेक्स्ट है दोस्तों तीसरा, और दोस्तों ये क्या है तो चलिए इसके बारे में जानते हैं दोस्तों। अब इस तीसरा टाइप का क्या कंडीशन आएगा दोस्तों, इस कंडीशन में आपका जो दो इक्वेशन होगा क्या होगा, ए वन बटा A two is equal to B one बटा B two is equal to C one बटा सी टू, यानी दोस्तों यहाँ पे सभी चीज़ आपस में बराबर हो जाएगा, तीनों का तीनों क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। यानी एक्स का गुणांक, यानी दोनों इक्वेशन का, दोनों समीकरण का एक्स का गुणांक बराबर हो जाएगा, वाई का गुणांक बराबर हो जाएगा, और सी मतलब अचर पद का भी गुणांक क्या हो जाएगा, अनुपातिक रूप से क्या होगा दोस्तों, बराबर हो जाएगा, अनुपातिक रूप से क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा, यानी एक ही अनुपात में रहेगा, नहीं बराबर हो जाएगा। तो दोस्तों इस कंडीशन में क्या होगा, अनंत हल होगा। कितना हल होगा, अनंत हल। अनंत का मतलब क्या, बहुत ज़्यादा हल होगा, बहुत जितना चाहे जिसको गिन नहीं सकते। अनंत का मतलब क्या, जितना बोले उतना कम। दोस्तों अनंत हल होगा। इसका ग्राफ कैसा होगा दोस्तों, संगत होगा, यानी साथ साथ चलेगा।
साथ साथ जहाँ जाएगा वहाँ वो भी जाएगा दोस्तों। इसका और संपाती, इसका क्या होगा, इसका ग्राफ कैसा होगा, संपाती होगा, यानी साथ साथ संगत और संपाती। दोस्तों कहने का मतलब क्या, ये कहाँ जहाँ तक जब जहाँ तक एक जाएगा वहाँ तक ये भी जाने का कोशिश करेगा, तो संगत संपाती मतलब उसी पथ पर जाएगा, एक ही पथ नहीं चेंज करेगा। तो यानी जिस रास्ता से वो जाएगा उसी रास्ता से वो भी जाएगा। क्लियर दोस्तों? ग्राफ कुछ इस तरह का रहेगा, यानी एक ही लाइन पर दोनों ग्राफ नजर आएगा। समझ में आ गया? यानी एक ही पाथ से एक ही रास्ता से क्या करेगा, जैसे मान लीजिए एल एन एल है और ये एम है छोटा वाला, यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक क्या है, एम है, तो दोनों लाइन क्या होगा, एक ही लाइन पर दिखेगा, यानी इसी लाइन पर दिखेगा, इसी पे दिखेगा दोस्तों। तो कहने का मतलब क्या, इस प्रकार से आपको इसी कंडीशन से, यानी ये जो दिखा रहा है, ये, ये जो आपको जो बताए हैं दोस्तों, ये तीनों कंडीशन, ये कंडीशन से आपको नौ दस तरह से क्वेश्चन पूछ सकता है। या तो बोल देगा निम्नलिखित में से कौन कौन इस समीकरण का आपको चार इक्वेशन दे देगा, बोलेगा निम्नलिखित में किस इक्वेशन का हल अद्वितीय है या कोई हल नहीं होगा या अनंत हल होगा। तो दोस्तों यहाँ पे कहने का मतलब है एक क्वेश्चन यहाँ से बनेगा, एक क्वेश्चन यहाँ से बनेगा, एक यहाँ से बनेगा, तो तीन क्वेश्चन यहाँ से बन गया दोस्तों। या आपको बोल सकता है दो इक्वेशन दे देगा, बोलेगा कि इस समीकरण का हल क्या है, संगत है या असंगत है, कुछ भी दे देगा। तो दो मान लीजिए दो क्वेश्चन यहाँ से बन जाएगा, या असंगत बोले यहाँ पर चार अ, मतलब मान लीजिए मतलब क्या समीकरण दे देगा अलग अलग, और उसमें पूछ देगा कि निम्नलिखित में किस समीकरण का मतलब हल संगत है या असंगत है। तो यहाँ से भी दोस्तों दो तरह का क्वेश्चन बन जाएगा। नेक्स्ट दोस्तों आपको ग्राफ दे देगा और ग्राफ दे देगा, पूछेगा क्या इस ग्राफ, ये कौन सा ग्राफ, यानी इसका ग्राफ किस तरह का है, प्रतिच्छेदी है कि समांतर है कि संपाती है कि क्या है। तो दोस्तों यदि आप या ये तो दे दिए ग्राफ दे देगा तो आप इसमें से पूछ देगा, या ये पूछ देगा ये निम्नलिखित में से किस ग्राफ का प्रतिच्छेदी बनेगा दोस्तों, यानी तो चार ठो चार ठो फिगर दे देगा, प्रतिच्छेदी का, समांतर का, संपाती का या और भी दे देगा, और उसमें पूछ देगा निम्नलिखित में कौन प्रतिच्छेदी का एग्जाम्पल है, निम्नलिखित में कौन समांतर का एग्जाम्पल है, निम्नलिखित में कौन संपाती का एग्जाम्पल है। तो दोस्तों इसी ब्लॉक से आपको कम से कम दस ठो क्वेश्चन बन जाएगा, और एग्जामिनर एग्जामिनर बनाता भी है, और हर बार इस इस टाइप यहाँ से पाँच से छः पाँच से छः क्वेश्चन पूछता भी है दोस्तों। यानी इसी चैप्टर से, यानी इस दो चर वाला रैखिक समीकरण से यहाँ से, यानी इस बॉक्स से चार से पाँच क्वेश्चन, पाँच से छः क्वेश्चन जरूर पूछता ही है दोस्तों। तो आप क्या कीजिए, इसको इस प्रकार से याद कर लीजिए कि आपको इसमें से कहीं से भी कुछ पूछ लें तो आप उसको बताने में सक्षम हो जाए दोस्तों। चलिए, तो ये तो हो गया ऑब्जेक्टिव का फैक्ट हो गया दोस्तों, यानी ऑब्जेक्टिव जहाँ से आएगा वो हम बता चुके हैं। इस चैप्टर का दो चर वाले रैखिक समीकरण से जहाँ से ऑब्जेक्टिव आएगा तो वहाँ से पूछ देगा। और ये दोस्तों ये भी दे देगा, ये इक्वेशन दे देगा, बोलेगा कि चार मतलब ये इक्वेशन दे देगा, पूछेगा कि ये किसका मतलब है, अद्वितीय हल का है या संगत का है, क्या प्रतिच्छेदी के बता रहा है, या ये दे देगा तो पूछ देगा क्या निम्नलिखित में किस मतलब किसका मतलब ये चार ऑप्शन दे देगा, बोल, बोल देगा कि ये किसका इसमें कितना हल होगा, तो कोई हल नहीं होगा। ये दे देगा, पूछ देगा कितना हल होगा, अनंत हल होगा। तो दोस्तों एक दो तीन चार पाँच, ये पाँचों बॉक्स मिलाकर बोल तो दिए कि दस तरह के पंद्रह तरह का क्वेश्चन बना सकता, पर आपको एग्जाम में डायरेक्टली पाँच से छः क्वेश्चन देखने को मिलेगा ही दोस्तों। तो चलिए।
अब आगे की बात करते हैं कि और किस तरह का एग्जाम में आपको एग्जाम अब सब अब सब्जेक्टिव तो बता दीजिए, ऑब्जेक्टिव बता दिए, अब सब्जेक्टिव की ओर बढ़ते दोस्तों। इस चैप्टर में आपको पूछ देगा कि इन चरों को एक्स और वाई का मान निकाले, यानी दो इक्वेशन दे देगा आपको, दो इक्वेशन दे देगा और उसमें क्या दो समीकरण दे देगा, उसमें से वो एक्स और वाई वाला बोलेगा कि एक्स का वैल्यू निकालो और वाई का वैल्यू निकालो, इन दोनों का मान पूछ देगा दोस्तों। तो कैसे निकालेंगे, इस तरह का इस पर भी क्वेश्चन करेंगे दोस्तों। या अगला क्वेश्चन किस प्रकार का आएगा, इस प्रकार से आप प्राप्त समीकरण का आलेख खींचे, यानी मान लीजिए दो समीकरण दे देगा, उसका बोलेगा कि आलेख खींचने के लिए, डायग्राम बनाने के लिए, आलेख खींचने के लिए बोल देगा दोस्तों। तो ये तो फिक्स है कि इससे क्या करेगा, दो समीकरण देगा और आपको एक आलेख बनाने के लिए देगा दोस्तों। ये पाँच नंबर तो फिक्स है, जितने जो पाँच नंबर में पहले तो सात नंबर में आता दोस्तों, अब शायद पाँच नंबर के आता है इससे। तो दोस्तों ये तो पाँच नंबर का फिक्स हो जाता है कि चार नंबर पाँच नंबर का दोस्तों ये आता है। तो एक आलेख बनाने के लिए तो आएगा ही आएगा, यानी एक ग्राफ बनाने के लिए ग्राफ कॉपी के पाँच नंबर के लिए दोस्तों इस प्रकार से जो आपको इस तरह से जो समझाएंगे, आपको सिखाएंगे नेक्स्ट क्लास में मान लीजिए दोस्तों, तो उसमें ग्राफ दो इक्वेशन से कैसे ड्रॉ करेंगे, इसके लिए दोस्तों एक तो फिक्स है, एक क्वेश्चन तो फिक्स है जो कि पाँच नंबर का होगा दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों रैखिक समीकरण निकाय को हल करने की विधियाँ। तो दोस्तों रैखिक समीकरण को हम लोग कितने प्रकार से हल कर सकते हैं तो उसके बारे में जानेंगे, अलग अलग प्रकार के कौन किस किस प्रकार से कैसे हम लोग क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। तो दोस्तों मुख्य रूप से क्या है, एग्जाम में ज़्यादातर बार यही तीनों से पूछा जाता है, यानी एक तो बता चुके हैं कि आलेख विधि से आलेख खींचने के लिए तरीका बता चुके हैं, आलेख विधि से भी हल होता है। पहला हो गया प्रतिस्थापन विधि, दूसरा विलोपन विधि, तीसरा वज्रगुणन विधि। क्लियर दोस्तों? तो प्रतिस्थापन, विलोपन और वज्रगुणन तीनों के बारे में हम लोग नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। क्यों ये तीनों लिए और भी होता है दोस्तों, पर हम आपको यही तीनों बताएंगे, एक आलेख बताएंगे तो चार हो जाएगा। तो दोस्तों इस इस क्योंकि एग्जाम में इसी तीनों में से किसी न किसी एक पर आपको सवाल दे देगा, दो एग्जाम दो मतलब क्वेश्चन दे देगा और आपको बोल देगा कि निम्न निम्न समीकरण को प्रतिस्थापन विधि से हल करे या विलोपन विधि से हल करे या वज्रगुणन विधि से हल करे। दोस्तों एग्जाम में यही तीनों विधि का बार बार पूछा जा रहा है, इसी तीनों में से आपको कोई एक मतलब इक्वेशन देगा और बोलेगा कि बोलेगा कि प्रतिस्थापन विधि से हल करो या विलोपन विधि से हल हल करो या वज्रगुणन विधि से हल करो। तो हम आपको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इस क्लास मेरा जो स्टार्ट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ही हम चला रहे हैं दोस्तों। तो जो जो एग्जाम में आपको सटीक देखने जो आएगा वही हम आपको इस क्लास के माध्यम से हम दे देंगे, जो कि आपको स्टार्टिंग में बता चुके हैं। क्योंकि जो आपको यहाँ पर जो आप सीखते हैं, जो पढ़ते हैं, डायरेक्ट के डायरेक्टली आपको क्या हो जाएगा एग्जाम में देखने के लिए मिल जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों ये जो जितना आपको बताया है ना, तो ये तो आपको समझ चुके होंगे कि इसे यहाँ पर किस प्रकार का क्वेश्चन आएगा, कैसे पता करना है, कैसे बताएंगे कि इसका क्या होगा, एक हल होगा कि हल नहीं होगा, कि अनेक हल होगा, या इसका ग्राफ संगत होगा या असंगत होगा, या प्रतिच्छेदी होगा या समांतर होगा या संपाती होगा, तो प्रतिच्छेदी का ग्राफ कैसे होगा, समांतर का ग्राफ कैसे होगा, संपाती का ग्राफ कैसे होगा, तो दोस्तों ये सभी आप जान चुके हैं दोस्तों। तो I hope सभी समझ चुके होंगे दोस्तों। तो इसको क्या कीजिए, आप नोट कर लीजिए अच्छा से दोस्तों, और इसको रिविजिंग एग्जाम से, यानी ये जैसे हम ब्लॉक बॉक्स बनाकर आपको बताए हैं, इसी प्रकार से आप भी अपनी कॉपी में उतार लीजिए दोस्तों। और इसको एक बार जैसे हम बताए हैं दोस्तों, बुक में ऐसे एक जगह पर इस प्रकार से नहीं दिया रहेगा, इतना अच्छा से नहीं रहेगा, लेकिन हम जो आपको समझा दिए इस प्रकार से आप यदि नोट तैयार कर लेते हैं दोस्तों तो आप नहीं भूलिएगा। एग्जाम हॉल, एग्जाम के एग्जाम के बाद तक भी इसे आप याद करके रख सकते हैं दोस्तों। तो चलिए आज के क्लास में इतना ही। नेक्स्ट क्लास में दोस्तों जो कि आपको बताया है इस चैप्टर से जो जिस तरह का क्वेश्चन आता है उस पर आपको हम बताएंगे, और वहाँ पे मतलब बताएंगे कौन कौन सा विधि से कैसे आता है, जो कि आप बता चुके हैं, और इस पर हम लोग क्वेश्चन करेंगे नेक्स्ट क्लास में दोस्तों। तो चलिए दोस्तों आज के क्लास में इतना ही, फिर मिलते हैं दोस्त नेक्स्ट अगले क्लास में मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट, यानी इस द्विघात समीकरण के रैखिक समीकरण के कुछ क्वेश्चन इस पे करेंगे दोस्तों जो एग्जाम में आने वाला है या आएगा दोस्तों। तो अभी तक यदि आप मेरे सेशन को यदि लाइक नहीं किया तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए यदि नए स्टूडेंट है दोस्तों, जिससे कि आपको ये वीडियो मेरा क्लास किसी तरह किसी कारणवश मिस ना हो जाए दोस्तों, क्योंकि आपके लिए एक तरह से समझिए क्या बहुत ही खास है, बहुत इंपॉर्टेंट ये मेरा सेशन है, क्योंकि हम इस लास्ट थर्टी डेज के लिए जो ये मेरा क्रैश कोर्स यानी मैथ SURYA CLASSES पे जो क्रैश कोर्स जो चल रहा है ना दोस्तों, तो इसके माध्यम से आप लोग को लास्ट थर्टी डेज के माध्यम से, थर्टी क्लास के माध्यम से दोस्तों आपको पूरे मैथ यानी क्लास टेंथ का पूरे मैथ हम जो एग्जाम में आएगा उसी के बेसिस पे जितना हो सके आपको दोस्तों यहाँ पे हम बताएंगे। यदि मेरा ये थर्टी का तीस का तीस क्लास यदि कर लेते हैं दोस्तों तो आप यहाँ से बोल तो दिए कि क्या बोले, बहुत ही से अच्छा से अच्छा मार्क्स जितना आप सोचे होंगे उससे ज़्यादा मार्क्स ला सकते हैं दोस्तों। तो क्लियर दोस्तों, आज इतना ही क्लास में, तो आज, आज इतना ही, फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए दोस्तों टेक केयर, बाय बाय।